इस वीडियो में हम class nine Hindi Sparsh book का चैप्टर नंबर फोर, तुम कब जाओगे अतिथि का सारांश पढ़ेंगे। तुम कब जाओगे अतिथि शरद जोशी द्वारा रचित व्यंग्य है। इसमें लंबे समय तक आसन मारकर बैठ जाने वाले अतिथियों पर कटाक्ष किया गया है। व्यंग्य का सार इस प्रकार है। लेखक अपने अतिथि का चौथे दिन तक सत्कार करते करते परेशान हो जाता है। वह मन ही मन उस अतिथि से पूछता है, तुम यहाँ आराम से सिगरेट के छल्ले उड़ा रहे हो, उधर मैं तुम्हारे सामने कैलेंडर की तारीखें बदल बदल कर तुम्हें वापस जाने का संकेत दे रहा हूँ। तुम्हारा आतिथ्य बहुत लंबा हो चुका है। इतनी देर तक तो चाँद पर गए विमान यात्री चाँद पर भी नहीं रुकते। तुमने चार दिन रहकर मेरी हालत पतली कर दी, अब जाओ। हे अतिथि, तुम्हारे आते ही मेरा बटुआ काँप उठा था। हमने भरसक मुस्कान से तुम्हारा स्वागत किया। रात के भोजन को मध्यम वर्गीय डिनर जैसा भारी भरकम बना दिया। दो सब्जियां, रायता तथा मीठा भी बनाया। सोचा था कि तुम सुबह चले जाओगे, परंतु तुम जमे रहे। हमने फिर दोपहर भोजन को लंच जैसा गरिमा में बनाया। सोचा अब तुम चले जाओगे, हम तुमको विदा करने स्टेशन तक जाएंगे। तुम तीसरे दिन भी नहीं गए, बल्कि तुमने धोबी से कपड़े धुलवाने की इच्छा प्रकट की। इससे तुम्हारी और ठहरने की इच्छा प्रकट होती थी। इससे हमें आघात लगा। अब हमें अतिथि देवता की जगह राक्षस लगने लगा। पत्नी ने सुना तो वह भी आंखें तरेरने लगी। चौथे दिन कपड़े धुलकर आ गए, किंतु तुम फिर भी डटे हुए थे। हमारे संबंधों में आई मुस्कुराहट फीकी पड़ गई है। बातचीत के सभी विषय समाप्त हो गए हैं। दोनों अपने अपने में मग्न होकर पढ़ रहे हैं। सौहार्द समाप्त हो चला है। भावनाएं गालियां बनती जा रही हैं। पता नहीं तुम क्यों गोंद की तरह चिपक गए हो। पत्नी बोर होकर बोली, मैं तो आज खिचड़ी बनाऊंगी। लेखक सोचने लगा।
लगता है अब हमें उपवास करना होगा। लेखक अतिथि को कहता है, तुम्हें अतिथि बनकर रहना अच्छा लग रहा है। घर को स्वीट होम कहा गया है, परंतु तुम्हारे होने से हमारी स्वीटनेस समाप्त हो रही है। अब तुम चले जाओ, वरना मुझे गेट आउट कहना पड़ेगा। यदि तुम कल सवेरे अपने आप ना चले गए तो मेरी सहनशीलता जवाब दे जाएगी। मैं लड़खड़ा जाऊंगा। माना तुम अतिथि देवता हो, किंतु मैं तो आदमी हूँ। देवता और मनुष्य अधिक देर तक साथ साथ नहीं रह सकते, इसलिए अपना देवत्व सुरक्षित रखना है तो अपने आप विदा हो जाओ।